Hello my dear students, my name is Shaikh Saddam and I welcome you all on my YouTube channel Golden Tutorial. और आज का हमारा टॉपिक है indhan bachat। Indhan bachat मतलब जो है फ्यूल, जो केरोसिन, पेट्रोल है ना, और जो गैस, ये सब जो होते हैं उस चीज़ के बारे में हम लोग बचत करने की बात आज इस चैप्टर से सीखेंगे। तो चलो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। ऐका वाचा, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। दिनूची आई आजारी होती, तो स्वयंपाकघरात आईसाठी चहा करत होता। तो दीनू जो है, ये जो लड़का है, उसकी मम्मी बीमार थी। आजारी मतलब बीमार, जो देखो पीछे लेटी हुई दिख रही है, है ना, पीछे वो सो रही है, आराम कर रही है, और दीनू क्या कर रहा है, चाय बना रहा है। ओके, तो वो अपने मम्मी के लिए क्या कर रहा था, चाय बना रहा था। दरवाजेची बैल वाजली, दरवाजेची बेल वाजली, त्यांनी दार उघडले तर समोर त्याची वर्गमैत्रीण फातिमा उभी होती। त्याने तिला घरात बोलावले। तो दरवाजे की बेल बजी और दीनू ने जाके दरवाज़ा खोला। उघडले मतलब दरवाज़ा खोला, तो वहाँ पे समोर त्याची वर्गमैत्रीण, तो उसके जो पास में ही जो घर के रहने वाली जो उसकी नेबर, उसकी दोस्त फातिमा वहाँ पे खड़ी हुई थी। तो उसने क्या किया, उसको घर के अंदर बुलाया। त्याने तिला घरात बोलावले। ठीक है, तो ये फातिमा है और दीनू उसके बाजू में जो चाय बना रहे। तो दीनू और फातिमा का देखो संवाद चालू हो गया। संवाद मतलब डायलॉग चालू हो गया, वो लोग दोनों बात करने लग गए। दीनू फातिमा ये बस, तो दीनू ने क्या बोला, फातिमा ये बस। तो वो दरवाजे के बाहर खड़ी थी, तो उसने फटाक से घर के अंदर बुला लिया। फातिमा, दीनू काय करतोस? तो दीनू क्या बोल रहा है, आईसाठी चहा करतोस, तुझ्यासाठी करू का? तो फातिमा ने उसको पूछा कि तू क्या कर रहा है? तो उसने क्या बोली कि मैं मम्मी के लिए चाय बना रहा हूँ, मैं तेरे लिए भी बनाऊँ क्या? फातिमा हसत हसत, नको मी चहा घेत नाही। काय रे, एक कप चहा करण्यासाठी एवढा मोठे पातेल? तो उसने बोली हंसते हंसते कि नहीं नहीं, मैं तो चाय नहीं पीऊँगी, मगर एक कप कोई चाय बनाने के लिए इतना बड़ा पतीला यूज़ करता है। तो दीनू काय बिगड़लं, तो मतलब उसने बोला उसमें क्या हो गया, एक कप चाय बनाना है तो मैंने पतीला लिया, तो चाय तो हमें एक कप पियो या दस कप पियो, तो हमें कि, कितनी भी जो चाय बनाना है वो पतीले में ही तो बनती है। तो अभी उसने उसका कन्फ्यूजन जो है वो उस चीज़ को दूर किया। ओके, फातिमा क्या बोल रही है अभी, अरे छोटे पातेले घेतले असतील असतंस तर पाणी लवकर उकळलं असतं। तो उसने बोला कि अरे रे, छोटा जो पतीला अगर तू लेता तो क्या हो जाता था, पानी जल्दी उबल जाता था, जल्दी बॉईल हो जाता था। हे माझ्या लक्षात आला नाही। तो दीनू ने बताया कि ये मेरे दिमाग में नहीं आया। अरे छोट्या पातेल्यामुळे चहा लवकर झाला असता आणि हो, ठीक है, उसने क्या बोला, छोटा जो पतीला है उसके अंदर चाय भी जल्दी बन जाती थी, समझा। तो इंधनाची म्हणजे गॅसचीही बचत झाली असती, समजला। तो और उसके साथ साथ गैस की भी बचत जो है हो जाती थी, है ना, फ्यूल भी जो है वो सेव हो जाता था। तो समजलं समजलं आणि लक्षातही आलं। दीनूचे दीनूने चहा कपात आतले ओतले आणि आईला घेऊन दिला। ठीक है, तो उसने क्या बोला, समझ गया समझ गया, मेरे दिमाग में आ गया। और दीनू ने क्या किया, चाय जो है वो हाथ में ले लिया और उसकी मम्मी को जाके दे दिया, नेऊन दिला। ओके, तो आपको इस चीज़ के बारे में पता चल गया होगा कि फ्यूल जो है वो किस तरीके से बचत किया जाता है। ओके, तो आपकी मम्मी या फिर आप कहीं देखोगे कि मतलब थोड़ी सी चीज़ बनाने के लिए बहुत बड़ा पतीला या फिर बहुत बड़ा सामान यूज़ नहीं करना है। अगर हमें कुछ छोटी सी चीज़ पकानी होगी तो हम लोग छोटा पतीला या फिर छोटी कोई ऐसे चीज़ें लें जिसके अंदर हम लोग इजीली पका सकते हैं। बिकॉज़ आजकल आप सभी को पता है कि इस चीज़ के दाम जो है वो बढ़ते जा रहे हैं और ऊपर से ये चीज़ ख़त्म होते जा रही है। दाम क्यों बढ़ रहे हैं? क्योंकि इस चीज़ की कमी हो रही है। इसके लिए तो हमें फ्यूल को सेव करना चाहिए, नहीं तो हम लोग को फ्यूचर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, है ना। तो आप सब जो है इस चीज़ के बारे में ध्यान रखें कि हम फ्यूल को सेव करेंगे। ऐसा तो नहीं है कि हम लोग यूज़ करना बंद कर सकते हैं, डेली खाना तो पकाना ही है, बट आप लोग सेव करो, है ना। कुकर होता है, कुकर के अंदर खाना बनाओ, दाल चावल जो भी है, ओके। मम्मी को बोलो कुकर के अंदर बनाने के लिए। और जब भी खाना बनाएंगे तो जो पतीला होता है उसके ऊपर ढक्कन ढक कर बनाएंगे तो गैस जो है वो बहुत ज़्यादा बचेगा। और अगर गाड़ी से अगर आप लोग ट्रैवल कर रहे हो तो जो गवर्नमेंट ने जो बसेस दिए हैं उसके अंदर ट्रैवल करो। उसके अंदर हम लोग को गरीबी अमीरी ये नहीं देखना है, हमको क्या करना है, फ्यूल सेव करना है। अगर हम अकेले ही एक गाड़ी के अंदर दूर तक के बैठ कर जाएंगे तो उससे क्या होगा, पेट्रोल सेव नहीं होगा, है ना। अगर हर एक इंसान बोलेगा कि मैं गाड़ी से जाऊंगा, अकेली गाड़ी से जाऊंगा, तो सब जन अकेले अकेली गाड़ी से जाएंगे तो क्या होगा, पॉल्यूशन भी होगा, है ना, एनवायरनमेंट भी ख़राब होगा धुएं से, और ऊपर से पेट्रोल है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो बेटर है दस बारह गाड़ी लेके जाने से अच्छा है एक हम लोग जो है बस से ट्रैवल करें, गवर्नमेंट बस या तो फिर गवर्नमेंट ये जो रेलवे होती है, ट्रेन होती है, उससे हम लोग ट्रैवल करें। ओके, तो ये एक्सरसाइज में वैसे भी आप लोग को दिया हुआ है, ये चीज़ आप लोग सॉल्व करोगे तो आपको समझ में आएगा। ओके, और इस चीज़ के रिलेटेड भी मैं वीडियो बहुत जल्द बनाऊंगा जैसे ही हमारा पोर्शन कंप्लीट होता है। ओके, सो आप लोग को अगर ये चीज़ समझ में आई है तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को और कमेंट करें अगर आपको कुछ भी डाउट्स है तो। ओके, और यस, इस वीडियो को आप कम से कम दो बार देखें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। Okay, thank you so much.